हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो आज हम बात करने वाले हैं sainik school Mainpuri के final merit list के बारे में। तो जैसा कि आप लोगों को पता हुआ कि sainik school Mainpuri ने कुछ दिनों पहले ही अनाउंसमेंट किया था रिजल्ट डिक्लेरेशन के बारे में। तो चलते हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर, देखते हैं sainik school Mainpuri का जो रिजल्ट आया है उसको। सबसे पहले दोस्तों आपको क्रोम या फायरफॉक्स जो भी ब्राउज़र है उसको ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे टाइप करना है W W W dot Sainik school Mainpuri. ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। लास्ट में दोस्तों डॉट कॉम और लगाना है, जिससे कि आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट आपके सामने ओपन हो जाएगी। जैसा कि आप देख रहे होंगे इसकी ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो चुकी है। इसके बाद ये आपको ये कॉर्नर में एक सेक्शन दिख रहा होगा, जैसा कि माउस का पॉइंटर दिखा रहा है आपको, final merit list 2021। ये इसका एग्ज़ाम दोस्तों 2021 को ही हुआ था, एट जनवरी को हुआ था। उसके बाद मेरिट लिस्ट कई लग चुकी है। उसके बाद ये final merit list है, जिसमें सैनिक स्कूल ने जो कैंडिडेट सिलेक्ट हुए हैं उसमें दिखाया जाएगा। तो इस पर दोस्तों पहले आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके साथ में कुछ इस पर नंबर पर कॉल कर देंगे या फिर व्हाट्सअप कर देंगे, जिससे कि आपको आगे की इन्फॉर्मेशन मिल सके। या फिर आप मेल भी कर सकते हैं। ये देखिए आपके सामने दिया है admission dot L S S M at the rate Gmail dot com, इस पर आप मेल भी कर सकते हैं। ये दोस्तों देख लीजिए 26 जुलाई 2021 को आपको हर हालत में स्कूल में आपको कुछ जो लेटर्स में दिए गए हैं, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स वगैरह हैं जो वेरिफिकेशन के लिए आपको लेके जाना है। तो सबसे पहले आपको दिखाया है यहाँ पे class six boy candidates S C category के होम स्टेट के जो मेन लिस्ट लगी है बॉय कैंडिडेट की, वो ये रोल नंबर है जिस जिसके आगे आए आप देख लीजिए खुद किस किस का रोल नंबर सेलेक्ट हुआ है। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करते हुए जाएंगे तो ऐसा S C category waiting list वाले कैंडिडेट भी हैं। इनके बाद ये उम्मीदवार हैं, बिल्कुल आपका भी आ सकता है, जो कैंडिडेट वेटिंग लिस्ट में है उनका भी आ सकता है, आप चेक कर लीजिए। एससी के बाद नीचे होम स्टेट कैटेगरी में एसटी कैटेगरी आती है। एसटी में आपका एक लोग का है, बॉय कैंडिडेट में ओनली एक है और इसमें वेटिंग लिस्ट में कोई भी नहीं है। तो एसटी कैटेगरी में ओनली वन कैंडिडेट है जो कि आया हुआ है। उसके बाद अब आप बात आती है ओबीसी की। ओबीसी में total number of candidate 18 select हुए हैं जो मेन लिस्ट में है, और बाकी जो वेटिंग लिस्ट में है ये कितने 10 कैंडिडेट वेटिंग लिस्ट में है। तो उसमें घबराने की कोई बात नहीं है, आपका भी आ सकता है। तो मेन लिस्ट वाले कैंडिडेट को 26 जुलाई को पहुंचना है, जैसा कि इंस्ट्रक्शंस में दिया गया है। तो यहाँ पे ये वेटिंग लिस्ट लगी हुई है। अब इसके बाद देखो कब वेटिंग लिस्ट आती है, तो इस पर भी वीडियो बनाते हैं। इसके नीचे बात करते हैं तो डिफेंस कैटेगरी में सेवन कैंडिडेट का सिलेक्शन, सिक्स कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है। तो ये देख लीजिए डिफेंस कैटेगरी में किस किस का सिलेक्शन हुआ है। यहाँ पे अभी केवल बॉयज़ कैंडिडेट की बात कर रहे हैं हम। तो नीचे स्क्रॉल करते हुए अब आती है Waiting list of defence category की बात करें तो डिफेंस कैटेगरी की वेटिंग लिस्ट आती है। तो ये देखिए डिफेंस कैटेगरी में भी टेन कैंडिडेट ऐसे हैं जो वेटिंग लिस्ट में है। इसके बाद जो बड़ी लिस्ट आती है वो आती है जनरल कैटेगरी की। इसमें देखिए total number of candidate twenty four select हुए हैं। जनरल कैटेगरी में ट्वेंटी फोर कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं। उसके बाद इसके बाद वेटिंग में की बात करें तो इसमें थर्टी फाइव कैंडिडेट जो हैं जो वेटिंग में हैं। ये सिर्फ जनरल कैटेगरी की बात कर रहे हैं। थर्टी फाइव कैंडिडेट वेटिंग में हैं and twenty eight candidate select हुए हैं। अब मैं बता दूँ जैसे कि वेटिंग लिस्ट हैं जो मतलब जिस कैटेगरी में आता है उसकी वेटिंग लिस्ट उसी हिसाब से लगेगी। अगर ओबीसी वाले स्टैंडर्ड की बात करें तो ओबीसी में अगर कोई बच्चा बाय the way fail होके बाहर आता है तो ओबीसी में जो पहले नंबर पर कैंडिडेट होगा वेटिंग लिस्ट में उसका सिलेक्शन बढ़ता हुआ आगे चला जाएगा। मतलब जो पहले नंबर पर सिलेक्ट होगा वो पहले चला जाएगा, तो उसका आने का प्रोबेबिलिटी थोड़ा ज़्यादा रहता है। उसके बाद हम बॉय कैंडिडेट की तो बात कर ही लेते हैं। अब उसके बाद गर्ल कैंडिडेट आएंगे नीचे से। जैसा कि आपको दिख रहा होगा यहाँ पे बॉय कैंडिडेट का ही दिया गया। यहाँ से देखिए क्लास सिक्स की गर्ल कैंडिडेट की ऐसा कैटे ऐसी कैटेगरी में केवल एक गर्ल सेलेक्ट की गई है और वेटिंग में कोई भी नहीं है। इसके बाद एसटी में भी अगर बात करें तो एसटी में भी केवल एक ही गर्ल को सिलेक्ट किया गया है और वेटिंग में कोई भी नहीं है। ओबीसी की बात करें तो ओबीसी में भी केवल वन गर्ल को सिलेक्ट किया गया है और वेटिंग में कोई भी नहीं है। डिफेंस कैटेगरी की बात करें तो डिफेंस में टू गर्ल को सिलेक्ट किया गया है और वेटिंग में कोई भी नहीं है। जनरल कैटेगरी की बात करें तो इसमें दो गर्ल्स को सिलेक्ट किया गया है और वेटिंग में कोई नहीं है। ज़्यादातर वेटिंग में गर्ल्स कैंडिडेट में कोई भी नहीं है, जो सिलेक्ट हुआ है उसी का है। केवल एक दो की बात करें तो उसमें है ओबीसी में भी एक जो एक गर्ल है जिसका सिलेक्शन हुआ है और इसमें कोई भी वेटिंग में कोई भी नहीं है। ऐसे ही नीचे दिए गए हैं इंस्ट्रक्शन। अगर आपको ये सब क्या क्या लेके जाना है ये सब इंस्ट्रक्शन है, आप इसको यहाँ से फ़ोटो भी खींच सकते हो या फिर जैसा कि बताया है कि आप ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके चेक भी कर सकते हो। तो जैसा कि इसमें दिया जा रहा है ईमेल वगैरह, आप ये क्या क्या आपको लेके जाना है, ये सारे डॉक्यूमेंट्स आप कंपलसरी हैं, आप बिल्कुल आपको बिल्कुल ले जाना है हर हालत में ये सारे डॉक्यूमेंट्स जितने दिखाए जा रहे हैं। इसके बाद नीचे यही सब इंस्ट्रक्शन जो कि ऊपर इंग्लिश में दिए गए थे यहाँ पे आपको हिंदी में मिल जाते हैं। यहाँ पे सभी आपको नीचे आप चेक करते जाइए तो आपको हिंदी में मिल जाते हैं। देखते जाइए आप, लास्ट में आपको कुछ नहीं दिया है, यही सब दिया है, तो आप चेक कर लीजिएगा।
तो thank you for watching me. अगर जिसका सिलेक्शन आ गया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड लाइक कर दीजिए। जिसका सिलेक्शन नहीं हुआ है तो उनके लिए मैं कुछ कहना चाहूँगा। चलता रहूँगा पथ पर, चलने में माहिर बन जाऊँगा, या तो मंजिल मिल जाएगी या अच्छा मुसाफिर बन जाऊँगा। तो दोस्तों आपको कोई टेंशन करने की कोई बात नहीं है, इस बार सिलेक्शन नहीं हुआ, अगली बार होगा। तो जय हिंद, जय भारत।